DD Kisan, बदलते भारत की शान। DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार। स्वस्थ राष्ट्र की कल्पना पर आधारित कार्यक्रम स्वस्थ किसान में आपका स्वागत है। मैं हूं अंजू सिंह। दोस्तों, मौसम बरसात का है। इस मौसम में पोषण संबंधी खान पान पर ध्यान देना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही आपको ये बता दें कि इस मौसम में कई तरह के संक्रमण भी हमें घेर लेते हैं और पाचन संबंधी समस्याओं का खतरा भी बढ़ जाता है। ये बहुत आम समस्या है। देखिए, वैसे तो हम सभी चाहते हैं कि हमारे परिवार के हर सदस्य स्वस्थ रहें और निरोगी रहें, हम ऐसा सोचते ज़रूर हैं, लेकिन एक बात को नहीं समझते हैं, इस तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता है कि हमारा स्वास्थ्य इस बात पर निर्भर नहीं करता है कि हम कितना खाते हैं, बल्कि इस बात पर निर्भर करता है कि जो हम भोजन खा रहे हैं वो दरअसल हम हज़म कर पा रहे हैं या नहीं, यानी शरीर उसे पचा पा रहा है या नहीं। इसी के ऊपर ही हमारा स्वास्थ्य काफ़ी हद तक निर्भर करता है। इसीलिए स्वास्थ्य के प्रति हम सभी का ध्यान उन खाने की चीज़ों पर होना चाहिए जो हमें फिट रख सकें, यानी जिन्हें हमारा शरीर आसानी से पचा सके। अगर हमारा शरीर उसे आसानी से पचा पाएगा तो सभी पोषक तत्वों का लाभ हमारे शरीर को मिलेगा, है ना। यहाँ पर आपको ये भी बता दें कि एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत के लोगों में आयरन और जिंक की कमी एक बड़ी समस्या है और भारत में ज़्यादातर जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उनमें आयरन की कमी यानी खून की कमी आमतौर पर देखी जाती है और इस कमी को दूर करने के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि इस पर हम ध्यान दें। तो इसे इस पर ध्यान किस तरीके से दिया जाए, ये कितनी बड़ी समस्या है और इन समस्याओं को दूर करने में मिलेट्स यानी मोटे अनाज की भूमिका क्या है, कितनी बड़ी भूमिका है, ये समझना भी बहुत आवश्यक हो जाता है। ऐसी बहुत सी बातों को समझने का आज हम प्रयास करेंगे। इन तमाम बिंदुओं को आज की चर्चा में हम शामिल करेंगे। इसलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आज के विषय पर। तो आज का जो हमारा विषय है वो है बिखरे तिनके की जुगलबंदी और पोषण का अनोखा संगम मोटा अनाज।
तो ये हमारा आज का विषय है जिसे आप टेलीविज़न स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं। यहाँ ये भी बता दें कि बिखरे हुए तिनकों का मतलब केवल अलग-अलग अनाजों को एक साथ लाना नहीं है, बल्कि ये हमारे जीवन शैली और पोषण को जोड़ने का भी एक प्रतीक है। ये संगम हमें स्वस्थ जीवन जीने की दिशा में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित भी करता है। यदि आप भी अस्वस्थ रहते हैं, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बनी रहती है, पाचन और पेट संबंधी समस्याओं से परेशान है, फैटी लीवर है या एसिडिटी की समस्या से लड़ रहे हैं, या फिर पोषण से जुड़ी कोई भी जानकारी आप जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो बस करना आपको ये है कि हमारे कार्यक्रम में हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉल लगाएं और हमारे विशेषज्ञों से सीधा बात करें। तो टोल फ्री नंबर आप नोट कर लें, एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य। दूसरा नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः एक। ये टोल फ्री है जिस पर आपका कोई शुल्क नहीं लगेगा, कोई पैसा नहीं लगेगा। आपकी समस्याओं के समाधान के लिए हमारे साथ आयुर्वेद के जुड़े हुए दो विशेषज्ञ हैं, देश के बड़े जाने माने नाम हैं, जो कि पूरे एक घंटे तक आपके साथ रहेंगे इस कार्यक्रम के माध्यम से। तो हमारे साथ डॉक्टर भगवान सहाय शर्मा जी हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। डॉक्टर भगवान सहाय शर्मा जी हमारे साथ हैं कार्यक्रम में और इनके बारे में आप बता दें हम आपको कि आप आयुर्वेद एवं यूनानी तिब्बिया कॉलेज में प्रोफेसर एवं विभाग प्रमुख हैं। तो आज जो हम बात करेंगे मोटे अनाज के लाभ के बारे में, किस तरीके से ख़ास तौर पर बरसात के मौसम में हमें इसका इस्तेमाल करना चाहिए, इसके बारे में हम विस्तार से आपसे समझेंगे। तो एक बार फिर से आपका स्वागत है सर कार्यक्रम में। और हमारे दूसरे मेहमान हैं, उनसे मुलाकात करवा देते हैं। साथ ही हमारे साथ है चौधरी ब्रह्म प्रकाश आयुर्वेद चरक संस्थान से डॉक्टर राकेश कुमार वर्मा। आप स्वास्थ्य वृत्त विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। स्वस्थ वृत्त सर विभाग से प्रोफेसर है, यानी हमारी जीवन शैली कैसी होनी चाहिए, कैसे हम अच्छा लाइफस्टाइल अपना सकते हैं और अच्छे लाइफस्टाइल में खान पान का बहुत बड़ा यहाँ पर रोल होता है। तो कैसे इसमें मोटा अनाज यानी मिलेट्स, जिसे हम श्री अन्न पोषक अनाज के तौर पर जाना जा, जानते हैं, उसे हम शामिल कर सकते हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका भी कार्यक्रम में। तो दोनों मेहमानों से आपकी हमने मुलाकात करवा दी और आप इस एक घंटे का पूरा लाभ लें। आपके मन में जो भी सवाल उठ रहे हैं वो सवाल हम तक पहुंचाएं, क्योंकि मकसद यही है कि आपकी भागीदारी ज़्यादा से ज़्यादा हो, आपके सवालों के हम जवाब दे सकें और साथ ही विषय से जुड़े जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो तो हम आप तक पहुँचाएंगे ही। तो चलिए बातचीत की शुरुआत करें, उससे पहले पोषण और खान पान से जुड़े एक विशेष रिपोर्ट देख लेते हैं।
माँ, जी हाँ, एक शब्द का ये अक्षर जिसमें छिपी है एक बहुत बड़ी शक्ति। ये शक्ति है बेसुमार स्नेह की, क्योंकि माँ ही तो है जो अपनी कोख में बच्चे के आते ही तब तक जिम्मेवारियां निभाती है जब तक शिशु का जन्म नहीं हो जाता और वो अपने पैरों पर चलना नहीं सीख लेता। क्या दिन और क्या रात, माँ के लिए सब कुछ बदल जाता है। वो खाना भी खाती है तो अपने बच्चे के शेड्यूल के हिसाब से। जी हाँ, शिशु के जीवन और उसके पोषण का स्रोत माँ ही तो होती है। गौरतलब है कि अच्छा पोषण माँ और बच्चे दोनों के स्वास्थ्य की आधारशिला होती है। इससे बच्चों की सेहत भी अच्छी होती है और दोनों को ही बीमारियों से लड़ने में भी शक्ति मिलती है। गौरतलब है कि यदि होगा सही पोषण तभी तो हमारा देश होगा रोशन। लेकिन जरा सोचिए, क्या ऐसा हो रहा है? अभी भी एक बड़ी आबादी पोषाहार से वंचित है। सरकार के अथक प्रयास के बावजूद तीन दशकों से जहां डायबिटीज, मोटापा और दिल की बीमारी के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं, एक सर्वेक्षण के अनुसार 18.7 करोड़ महिलाएं एनीमिक पाई गई हैं। ऐसे में जरा सोचिए तो कमी कहाँ है? शहरों की जगमग रोशनी है, गांव में लहलहाते खेत हैं, हमें खाने को तो सब कुछ है, फिर कमी कहाँ है? क्या आपकी थाली में पोषण की कमी है या पोषण के बारे में हमें और आपको जानकारी ही नहीं है, या फिर अनाज उगाने वाले खेत ही बेदम हो चुके हैं? बता दें, ये अधूरा सच है। असली जड़ है बिगड़ते हुए भोजन के तरीके की। कहना गलत नहीं होगा, जब तक हमने पुराने और पारंपरिक खान पान के साथ कायदा बनाए रखा, एक डिसिप्लिन में रहे, तब तक हम स्वस्थ रहे। लेकिन जब से हम फाइन, रिफाइंड और जीभ चटोरी, जी हाँ, जीभ चटोरी के हिस्सा बने, बीमार पड़ने लगे और अस्पतालों में पहुंचने लगे। बता दें, कुपोषण वह अवस्था है जब शरीर में आवश्यक पोषक तत्वों की कमी रह जाती है। यह एक ऐसी स्थिति है जो तब विकसित होती है जब शरीर विटामिन, पोषक तत्वों और अन्य खनिजों से वंचित हो जाता है। बहरहाल, अब जरा पीछे लौटिए और पहचानिए ना इन अनाजों को। ये है बाजरा, ये है रागी और ये है ज्वार। इसी तरह ये है मड़ुआ। बता दें कि दो दशक पूर्व, यानी दो दशक पहले, ये सारे अनाज हमारी थाली का हिस्सा हुआ करते थे। लेकिन जीवन शैली की कदम ताल में हमने ही इन अनाजों को देहाती और गरीबों और जानवरों का भोजन समझा।
और एक ऐसा वक्त आया कि इसे रसोई से बाहर निकाल दिया और जीभ चटोरी के संसार में कदम रख दिया। आज वैज्ञानिक और डॉक्टर इन्हीं अनाजों को पौष्टिक बताकर खाने की सलाह दे रहे हैं। विशेषज्ञों की माने तो मोटे अनाजों में आसानी से पचने वाले फाइबर होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जो लो सैचुरेटेड फैट के साथ लेने पर हृदय संबंधी बीमारियों को भी कम कर सकते हैं। कई रिपोर्ट ने इस बात का खुलासा किया है कि अगर देश में मोटा अनाज फिर से चलन में आ जाए तो 70 फीसदी लोग न केवल कुपोषण से मुक्त हो जाएंगे, बल्कि मोटापा, बदहजमी, डायबिटीज, अनीमिया, हार्ट कोलेस्ट्रॉल जैसी 36 बीमारियों से मुक्त हो सकते हैं। चलते चलते आपको बता दें कि ये कुपोषित या कुपोषण को केवल गरीब बच्चों की समस्या मानने की भूल मत कीजिएगा। कुपोषण की समस्या आप और हमारे घरों के बच्चों में भी हो सकती है, जैसे खाना खाने में रुचि न होना, खेलने कूदने में दिलचस्पी न दिखाना, अपच और कब्ज की समस्या रहना, या फिर वजन का बहुत ज्यादा कम हो जाना, या फिर वजन का बहुत अधिक बढ़ जाना। ये सारे लक्षण कुपोषित बच्चे के लक्षण कहे जा सकते हैं। बता दें कि हर बच्चे में एक भारत होता है, फिर भी यदि वो कुपोषण से रोता है तो आप जागरूक बनिए। घर पर इन्हीं मोटे अनाजों को सुपर फूड बनाइए ताकि आपके बच्चे को बाहर का खाना ही पसंद ना आए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस पहल से स्वस्थ राष्ट्र के निर्माण में आगे बढ़िए, अल्प पोषण से बचिए। राजेश मिश्र, दूरदर्शन किसान।
तो ये थी मोटे अनाज से जुड़ी हमारी रिपोर्ट, जिसमें हमने तमाम महत्वपूर्ण बातें आप तक आप तक पहुंचाई। पोषण के प्रति जागरूकता से भरपूर ये ज्ञानवर्धक रिपोर्ट अभी आपने देखी। और चलिए बातचीत की शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले डॉक्टर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसा कि हमने कार्यक्रम की शुरुआत में ही कहा कि ये क्योंकि बरसात का मौसम है, मानसून का समय है, और ये मानसून कई तरह की समस्याएँ भी पैदा करता है। वो पानी जमा होना, जल भराव होना, वो एक तरफ है, लेकिन हम जानते हैं कि हमारी हमारी शरीर शारीरिक जो संरचना है वो भी मौसम के अनुसार अपने आप को ढालने की कोशिश करती है, इसलिए खान पान पर भी ध्यान देना बहुत आवश्यक है। तो इसीलिए जब ये मौसम बरसात का है, ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा है, आपको पता भी नहीं है और आपकी बॉडी से बहुत सारा पानी का लॉस हो रहा है जो आप महसूस भी नहीं करते, गर्मी में तो पता भी चलता है।
जी।
तो इस मौसम में हमारा खान पान किस प्रकार का होना चाहिए?
जी मैम, बहुत प्रासंगिक है, समय के अनुसार एक प्रश्न है, सभी को उसको एक जिज्ञासा होगी दर्शकों को। दर्शकों में इस शो के माध्यम से आपको बताना चाहता हूँ, हर ऋतु की अपनी एक विविधता होती है और उस विविधता के अनुसार उसी की कैरेक्टरिस्टिक होता है और उसी के अनुसार हमें हमारे आहार और हमारे विहार, डेली लाइफस्टाइल है, उसको मैनेज करना होता है। जब जैसे वर्षा का देखें तो वर्षा ऋतु में ह्यूमिड एनवायरनमेंट होता है, बरसात हो रही होती है, चारों तरफ गीलापन और ये सब चीज़ें होती है, उससे हमारा जो शरीर है उसमें ह्यूमिडिटी ज़्यादा बढ़ जाती है, मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा बढ़ जाता है और उस मॉइस्चर के कारण, उस क्लेद के कारण, जल के कारण हमारे शरीर की जो पाचन शक्ति है वो काफ़ी अल्प हो जाती है, मंद हो जाती है। उसके कारण जो है हमारा भोजन की पचाने की क्षमता भी हमारी कम हो जाती है। तो इस ऋतु में सबसे पहली जो प्रायोरिटी हमारी आहार से संबंधित है वो हम ऐसे आहार का चयन करें जो पचने में सुपाच्य हो, नंबर वन। नंबर टू, ऐसा आहार हो जिसमें पाचक तत्व भरपूर मात्रा में हो, जैसे मसाले हैं, मसालों में अजवाइन है, हींग है, सौंठ है, दालचीनी है, जितने भी हमारे जो भारतीय आहार में जो मसाले हैं उनका प्रयोग प्रचुर मात्रा में होगा तो वो हमारे भोजन का एपेटाइजर का काम करेंगे और हमारी भूख को सामान्य दृष्टि से बनाए रखेंगे। अब प्रश्न आ जाता है कि सुपाच्य आहार क्या हो। तो सुपाच्य आहार में जैसे दालें हैं, दालों में मूंग की दाल का प्रयोग सबसे सुपाच्य हो सकता है, उसका सूप ले सकते हैं, वेजिटेबल सूप ले सकते हैं। आहार सीरियल्स में मोटे अनाज की बात हम बाद में करते हैं, सामान्य रूप में जो प्रचलन में है अभी वर्तमान में जौ का प्रयोग कर सकते हैं, गेहूं का प्रयोग कर सकते हैं और मोटे अनाज, इनका प्रयोग हम विविध रूपों में कर सकते हैं। साथ ही साथ जो इम्पोर्टेंट है, जो हमारे शरीर की क्लेद को कम करे, उसमें शहद का प्रयोग नियमित रूप से वर्षा ऋतु में बताया गया है कि एक चम्मच शहद को एक कप पानी में डालकर, नॉर्मल पानी में पानी को उबाल के उबाल के ठंडा कर लें। उबाल उबाला हुआ पानी ही वर्षा ऋतु में जल का प्रयोग, उष्ण जल का प्रयोग ही करना चाहिए।
हम्म हम्म। जी जी जी।
तो उसमें सुबह सुबह प्रातःकाल शहद का प्रयोग करें। साथ ही साथ कुछ द्रव्य ऐसे हैं जिनका प्रयोग हमें सर्वथा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि वो जैसे ठंडा पानी है, कोल्ड वाटर है, कोल्ड ड्रिंक्स हैं, आइसक्रीम है, खोआ से बने हुए पदार्थ हैं, ये जितने भी पदार्थ हैं, दही है, ये हमारे मेटाबॉलिज्म को स्लो करते हैं और वर्षा ऋतु में होने वाली समस्याओं को बढ़ाते हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
साथ ही साथ कहा कि भोजनाग्रे सदा पथ्यम लवण आर्द्रक भक्षणम, अर्थात भोजन से पहले थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा सेंधा नमक या काला नमक का प्रयोग नियमित रूप से करें, वो हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम को सिक्रेशन को बढ़ा देते हैं और हम जो भोजन करते हैं उसका पाचन सम्यक रूप से होने लग जाता है।
जी जी। हम्म। जी जी जी।
तो इस तरह की सावधानियों के साथ हम प्रयोग करें तो निश्चित रूप से हमारा इस ऋतु में हमारा स्वास्थ्य ठीक रहेगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई सर आपने। और हम तो इतना विचार भी नहीं करते, जो जैसा कि रिपोर्ट में जीभ चटोरी की बात की थी रिपोर्ट में कि आपकी जीभ को जो पसंद आता है वो खाते हैं, लेकिन आपके पेट को जो पसंद आए, जिससे पाचन अच्छा हो, वो खाना ज़रूरी है अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं और जीभ की सुनने के बाद परेशान नहीं होना चाहते हैं या फिर पछताना नहीं चाहते हैं, तो जो हमारे मेहमान ने बातें बताई उसका ज़रूर ध्यान रखें। एक कॉलर है महेंद्र सिंह परमार है, जिन्होंने हमें राजगढ़ एमपी से कॉल किया है। जी बताइए महेंद्र जी, क्या सवाल है आपका?
जी मैम, मेरा ये सवाल है, मेरी मम्मी को भूख नहीं लगती है और थकान सी रहती है।
कितनी उम्र है उनकी?
साठ वर्ष है।
60 साल की उम्र है।
जी।
डॉक्टर वर्मा, क्या वजह हो सकती है, पूछना चाहते हैं आप हमारे दर्शक से?
उम्र क्या बताएं सर?
60 साल।
साठ साल में भूख नहीं लग रही है ना, तो उसके लिए तो पहले ये है कि जो उनका आहार है, क्या भूख लग नहीं लग रहा है?
भूख नहीं लगती, मतलब भूख कम हो गई, कम खाना खाती हैं।
जी जी जी। तो उनका पहले तो पाचन प्रक्रिया थोड़ा सा सुबह सुबह जो है गुनगुना पानी लेकर के गुनगुना पानी का उपयोग करें। गुनगुना पानी का उपयोग करने से उसका आम पाचन होता है, हाँ।
जी।
और उसके साथ साथ अभी सर ने कुछ बताया है, जो प्रिकॉशंस बताए हैं उसको ध्यान में रखते हुए उसका उपयोग करें और हल्का जैसे लघु अन्न का सेवन करें, दलिया का उपयोग करें, जैसे मूंग के दाल का उपयोग करें, धीमे धीमे छोटा छोटा उपयोग करें, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा मात्रा में उपयोग करें, एक मात्रा बताई जाती होती है।
हम्म हम्म। जी।
तो छोटे छोटे मात्रा का उपयोग करने से क्या होता है कि उसमें अग्नि जैसे पाचन शक्ति, डाइजेस्टिव पावर उसमें बढ़ता है और धीमे धीमे वो अपने समय अपने भूख लगने के प्रक्रिया में आ जाएंगे।
जी जी। जी सर, एक चीज़ मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि जैसे हम जानते हैं कि 60 साल की उम्र है जब धीरे धीरे आपका पाचन तंत्र और शरीर की अन्य क्रियाएं जो है वो कम होने लगती हैं, और हम इसे भूख कम लगना कहें या फिर शरीर की जितनी ज़रूरत है उतना भोजन शरीर मांगता है।
जी जी। एक्चुअली ये सही बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये।
हम्म।
एक्चुअली इस उम्र में मेटाबॉलिज्म का भी एक हाँ बहुत बड़ा योगदान है कि क्या उस उम्र में क्या किस तरह से हम अपनी प्रक्रिया कर रहे हैं।
कम हो जाता है। हम्म।
हम सेडेंट्री लाइफ जी रहे हैं उसमें कि हम अपने शरीर को एक्टिव किए हुए हैं। अगर एक्टिव करते हुए अगर जागरूक हैं, अपने शरीर को ध्यान में रखते हुए, अपने अग्नि को ध्यान में रखते हुए अपने एज को मैनेज करने के लिए, तो हम ज़रूर उन प्रक्रियाओं के हो, से होते हुए गुजरेंगे, जिससे चलते कि हम हमारा पाचन शक्ति भी ठीक हो और हमारा स्वास्थ्य भी ठीक हो।
हम्म हम्म। जी।
अगर नहीं हो रहा है तो उसके लिए जो भी प्रिकॉशंस हैं, जिस तरह से हमको प्रयोग प्रयोग करना चाहिए, सावधानीवश सावधानी बरतनी चाहिए अपने स्वास्थ्य के लिए, उसको ध्यान में रखना चाहिए।
हम्म हम्म।
घरेलू जो भी चीज़ें हैं उसका उपयोग करें, उसके साथ साथ बाहर की चीज़ों को अवॉइड करें और जो भी छो, छोटा हल्का अन्न, सुपाच्य अन्न उसका उपयोग कर रहे हैं, उसको थोड़ा थोड़ा सा उबला हुआ खाना या हरी सब्जियों का उपयोग करना, अपने डाइट में फल फ्रूट का को लेकर के आना, शामिल करना, वो भी अपने डाइजेस्टिव पावर के अकॉर्डिंग अगर उसका उपयोग करते हैं तो ज़रूर उसमें लाभ मिलेगा।
हम्म
साथ ही साथ योग को भी साथ में लेकर के आएँ, योग, प्राणायाम, व्यायाम, इन सारी चीज़ों को हल्का हल्का तो चलेगा।
हम्म। जी जी।
मैं इस विषय में डॉक्टर साहब ने जो बात बताई है बहुत अच्छी बातें हैं, उनको फॉलो करें। साथ साथ एक नुस्खा बताना चाहता हूँ कि आपको सुबह सुबह प्रातःकाल आधा नींबू लें, आधा नींबू में थोड़ा दो चुटकी काली मिर्च, एक चुटकी काला नमक डाल के उसको हल्का सा जो है सुई से गोद दें और उसको फिर तवे पे गर्म कर लें।
हम्म हम्म। मिक्स कर
उसको सुबह सुबह खाली पेट अगर वो चूसते हैं, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके चूसें, इससे हमारे डाइजेशन की जो प्रक्रिया बढ़ेगी, हमारे एंजाइम्स का सिक्रेशन बढ़ेगा और हमें निश्चित रूप से नॉर्मल जो भूख है वो लगने लगेगी।
हम्म।
साथ में फिजिकली एक्टिव रहें और उसी के साथ साथ अगर कुछ जैसे औषध का प्रयोग अगर आप निरापद रूप से करना चाहते हैं तो द्राक्षा सव के नाम से आयुर्वेद में, में एक औषध मिलती है, वो एक बेस्ट एपेटाइजर है
हम्म।
एपेटाइज़र
और किसी भी रूप में उसको प्रयोग भोजन के बाद आप कर सकते हैं।
किसी उम्र, किसी भी उम्र के लोग ले सकते हैं इसे?
उसको किसी भी उम्र के व्यक्ति प्रयोग कर सकते हैं, दो साल से लेके अस्सी साल नब्बे साल तक।
हम्म। अच्छा, ठीक है, क्योंकि
तो वो एक हमारा जो है पोषण भी देता है हमें और साथ ही साथ हमारी एपेटाइट को भी बढ़ाता है।
ठीक है। आ, सर एक सवाल और मेरा है, क्योंकि हम मौसम की बात कर रहे हैं और इस मौसम में खान पान और पाचन तंत्र के बारे में हम जानना चाह रहे हैं, आज का विषय ही यही है। तो यहाँ पर हम ये भी समझना चाहेंगे कि आम तौर पर आ, हमारा पाचन तंत्र क्यों बिगड़ता है इस मौसम में, क्या खाना चाहिए ये तो आपने बताया, लेकिन किस तरह की जीवन शैली से जुड़ी हमारी चूक होती है जिसके चलते अक्सर हम देखते हैं कि बरसात के मौसम में इन्फेक्शन होना या पाचन तंत्र का स्लो हो जाना या फिर कुछ ना कुछ समस्या रहती है।
जी जी। तो बरसात में पाचन तंत्र का विकृत होने का सबसे बड़ा कारण है हमारी जो पाचन शक्ति कमज़ोर हो रही नेचुरली और उससे ज़्यादा हम भारी द्रव्यों का सेवन करते हैं। जितने भी हमारे मार्केट में जो आउट स्ट्रीट फूड्स हैं वो सब सेचुरेटेड फैट वाले होते हैं और वो सब पचने में भारी होते हैं। तो एक तो उसका प्रयोग आपको बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए और सुपाच्य आहार जैसे हमने पहले डिस्कस किया उनका प्रयोग करना चाहिए।
हम्म हम्म।
ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेश फूड का प्रयोग करें। फ्रेश फूड से मीन्स जैसे बना उसके आधा घंटे एक घंटे के अंदर उस भोजन का अगर हम प्रयोग कर लेते हैं तो हमें दूसरा पानी का जो है बहुत इस ऋतु में महत्वपूर्ण रोल हो जाता है क्योंकि पानी बहुत कंटामिनेटेड हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है और उस दूषित बात अगर जल का हम सेवन करते हैं तो बहुत सारी वाटर बॉर्न डिजीजेज हमें होती है।
जी जी। हम्म हम्म।
तो उसमें पानी का विशेष रूप से ख्याल रखें, पानी को यथासंभव उबाल कर या सौंठ से सौंठ डाल के पानी को उबालें, तुलसी के पत्ते डालकर।
सौंठ डालकर सर, सौंठ से क्या होता है सर?
सौंठ एपेटाइजर का काम करता है, साथ ही साथ हमारे जो है वायु है, वायु को बैलेंस करता है और हमारी एपेटाइट को इंक्रीज करता है।
हम्म।
तो सौंठ सौंठ का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा निश्चित रूप से इस ऋतु में करना चाहिए, सौंठ या अदरक।
सौंठ और तुलसी, तुल, तुलसी भी बताया था आपने सर। अदरक, ठीक है, तो अदरक या सौंठ का अगर इस्तेमाल इस मौसम में करेंगे।
जी जी, पानी को थोड़ा सा उबाल लें, सौंठ डाल के, अदरक डाल के, या फिर जो है उसमें तुलसी के पत्ते डाल के उसी पानी को गर्म करूँगा, थोड़ा थोड़ा पीते रहें।
हम्म हम्म जी।
अच्छा, दूसरी बात एक मैं यह भी आज बताना चाहता हूँ कि वर्षा ऋतु में जल का प्रयोग अति प्रयोग ना करें। कई बार हम ज़्यादा पानी पीने लग जाते हैं तो उससे भी हमारी पाचन शक्ति मंद होती है।
अच्छा, ये भी आपने अच्छी बात बताई, क्योंकि अक्सर अक्सर हम सुनते ही हैं कि खूब पानी पीजिए, बहुत पानी पीजिए, लेकिन अगर आप ज़्यादा एक जो क्षमता है शरीर की उससे ज़्यादा ही पियेंगे तो वहाँ पर भी आपकी किडनियों को ज़्यादा काम करना पड़ेगा उस पर।
यथासमय आवश्यकता अनुसार जल का सेवन करें। जी, वर्षा ऋतु का और ग्रीष्म ऋतु का जो पानी का वाटर का इंटेक है उसमें थोड़ा सा अंतर होना चाहिए।
जी। हम्म, वो फ़र्क है। ठीक है, रेवा राम जी कॉलर हैं, आइए उनसे हम बात करते हैं। हेलो हेलो हेलो, रेवा जी नमस्कार रेवाराम जी, क्या सवाल है आपका?
जी मैडम। मैम ये पाचन संबंधी समस्या रहती है बारिश के दिन में बहुत ज़्यादा मेरे को तीन चार साल से लगातार बढ़ते हुए क्रम में है और गैस भी बहुत ज़्यादा बनती है बारिश में उसके लिए खान पान क्या रखें उसकी थोड़ी जानकारी मिल जाए।
हम्म और मध्य प्रदेश से हैं आप, ठीक है। आज का तो विषय ये है, तो आप शुरुआत से प्रोग्राम देख रहे हैं या अभी देखना शुरू किया आपने?
जी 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 जी। जी चालू अभी चालू देख रहा हूँ मैडम मैं।
ठीक है, ठीक है, अच्छी बात है। तो सर क्या बताना चाहेंगे?
सामान्य रूप में हींग का प्रयोग आप बढ़ा दीजिए इस ऋतु में। हींग का प्रयोग लेकिन घी के साथ बढ़ाना, घी में भुनी हुई हींग का प्रयोग ज़्यादा आपको बढ़ाना है। दूसरा, आपको डिटॉक्सिफिकेशन भी प्रॉपर होना चाहिए, क्योंकि इस समय मल का अवरोध भी होने लग जाता है, कॉन्स्टिपेशन भी रहने लग जाता है, जो हमारे पाचन को विकृत करता है। तो आपको जो आयुर्वेद में भाव प्रकाश, आचार्य भाव प्रकाश ने ऋतु हरित की बताया कि हर ऋतु में हरितकी का प्रयोग करना है, लेकिन वो वेरिएशन के साथ। तो वर्षा ऋतु में जो हरितकी का प्रयोग हमें करना है वो सेंधा नमक चौथाई चम्मच से एक बटा आठ चम्मच के बीच सेंधा नमक लेना है और एक चम्मच हरड़े का प्रयोग करना है। रात को सोते समय गर्म पानी से इसको प्रयोग करें। हम जो हमारे अनुभव से एक इसमें थोड़ा सा और ऐड कर देते हैं, आधा चम्मच हरड़े, आधा चम्मच सौंठ और उसमें एक बटा आठ चम्मच सेंधा नमक या काला नमक। अगर इसका हम प्रयोग गर्म पानी से रात्रि को करते हैं तो हमें प्रातःकाल शौच की शुद्धि प्रॉपर वे में हो जाती है और हमारी जो है अग्नि प्रॉपर वे में काम करती है और हम स्वस्थ रहते हैं, पाचन शक्ति हमारी दुरुस्त रहती है।
जी जी बिल्कुल। तो देखिए छोटे छोटे से नुस्खे हैं लेकिन इनके लाभ काफ़ी ज़्यादा हैं। और आपको पता है कि जब पेट की गड़बड़ियाँ होती हैं तो कितनी समस्या होती है, उस समय हमें लगता है कि क्यों ना हम पहले से ही सावधान रहें। और अगर ऐसी समस्या आती भी है तो जो तमाम बातें आज के कार्यक्रम में, ये घरेलू नुस्खे हैं, आपके किचन में सभी चीज़ें उपलब्ध होती हैं, इनका आप इस्तेमाल कीजिए और देखिए कैसे आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आते हैं। और ये जो मानसून का मौसम है आप बहुत अच्छे से इसे बिता पाएंगे। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाइएगा। ब्रेक के बाद भी आज के विषय पर चर्चा जारी रहेगी। आप देखते रहें स्वस्थ किसान।
फसल में कीट लगा हो या कोई बीमारी, पशुपालन में हो कोई दिक्कत या चाहिए कोई जानकारी, फोन उठाएं, नंबर मिलाएं और कहें हेलो किसान।
हेलो किसान। हेलो किसान।
हेलो किसान, सोमवार, बुधवार और शुक्रवार शाम छह से सात बजे सिर्फ DD Kisan पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं स्वस्थ किसान। आज के स्वस्थ किसान में हम बात कर रहे हैं कि इस वर्षा ऋतु में अपने खान पान को कैसे हम दुरुस्त करें, हमारा पाचन तंत्र स्वस्थ रहे और हम भरपूर मौसम का भी आनंद ले सकें, स्वस्थ भी रहें। लेकिन इसके लिए आपको अपनी लाइफस्टाइल और खान पान पर भी ध्यान देना होगा। और ख़ास तौर पर आज अब हम बात करेंगे मोटे अनाज की। तो चल चलिए सर, अब मोटे अनाज पर आ जाते हैं, क्योंकि ब्रेक से पहले आपने कहा था कि पहले हम मोटे अनाज पर बात ना करके ओवरऑल जो ये मानसून का सीज़न है उसमें हमें किस तरह की सावधानियाँ बरतनी है, क्या खान पान रखना है। लेकिन अब मोटे अनाज पर आते हैं। इस मौसम में कौन से मोटे अनाज से जुड़े या फिर श्री अन्न मिलेट जिसे हम सुपर फूड भी कहते हैं, उनका इस्तेमाल करना चाहिए?
जैसा कि आपने देखा, वर्ष 2003 को इंटरनेशनल मिलेट ईयर प्रधानमंत्री जी के सौजन्य से, उसकी प्रेरणा से यूएन ने डिक्लेयर किया था। तो निश्चित रूप से जो मोटे अन्न हैं हमारे जीवन शैली का पहले एक अंग रहे हैं मोटे अनाज, लेकिन कालांतर में इनका प्रयोग कम होने लग गया, तो उससे हमारी स्वास्थ्य समस्याएं बढ़ने लगी।
हम्म
मोटे अन्न की सबसे बड़ी विशेषता जो ये है कि इनमें फाइबर कंटेंट पर्याप्त होता है, ग्लूटेन फ्री होते हैं, उसके साथ ही साथ जो है इनमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स पर्याप्त मात्रा में होते हैं जो हमारी पाचन को मैनेज करते हैं, जो हमारे एंजाइम के सिक्रेशन में हेल्पफुल होते हैं, जैसे आयरन है, मैग्नीशियम है, जिंक है, फास्फोरस है, कैल्शियम है, ये जितने भी हमारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं और मिनरल्स हैं, ये इनमें पर्याप्त मात्रा में होते हैं।
हम्म हम्म सूक्ष्म पोषक तत्व। हम्म हम्म
तो इसलिए इन मोटे अन्न का प्रयोग आज हमें निश्चित रूप से करना चाहिए। उसको ऋतु के अनुसार हम उसको मैनेज कर सकते हैं।
हम्म
मोटे अन्न को मिलेट्स हैं, उनको दो तरह के आयुर्वेद में दो तरह से डिवाइड किया है कि मेजर मिलेट्स एंड एक माइनर मिलेट्स। मेजर मिलेट्स में बाजरा है, ज्वार है, मक्का है और रागी है, इनको हम ले सकते हैं। और इसके साथ साथ जो है दूसरे जो माइनर मिलेट्स हैं, तो माइनर मिलेट्स में जो शामाक है, किंग किंगू है, इस तरह की जो है चीज़ें हैं जो उनको हम माइनर मिलेट्स में लेते हैं, जिनको तृण धान्य बोलते हैं, जो घास से जो धान्य बीज उनको इकट्ठा किया जाता है। तो ये इनका स्वास्थ्य की दृष्टि से काफ़ी महत्व है और निश्चित रूप से हमारे सप्लीमेंट हमें शरीर को करते हैं, इसलिए इनका सेवन समय समय पर करना चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा मैं और मैं दर्शकों को बताना चाहता हूँ, जैसे बाजरा और ज्वार है, इस ये दिवाली से लेकर होली तक इनका पर्याप्त मात्रा में प्रयोग करना चाहिए क्योंकि उनकी तासीर गर्म होती है और इनका इनकी कल्टीवेशन भी उससे होती है।
हम्म मतलब सर्दियों के मौसम में। हम्म हम्म
लेकिन इस समय का जो है रागी का हम प्रयोग कर सकते हैं, इसके साथ साथ मक्का का प्रयोग कर सकते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा अपना हमारी
हम्म हम्म ठीक है सर, एक कॉलर है सुनील कुमार हैं, जिन्होंने हरियाणा से मैं कॉल किया है, सवाल ले लेते हैं। जी सुनील जी, स्वागत है आपका स्वस्थ किसान में, बताइए क्या सवाल है?
हेलो
हेलो।
जी नमस्कार सुनील जी, मुझे सुन पा रहे हैं आप?
जी सुन रहा हूँ सर।
जी बताइए क्या प्रश्न है?
मैम ये मैं कह रहा हूँ कि मेरे दस साल से पेट में दर्द है।
दस साल से पेट। डॉक्टर वर्मा कुछ पूछना चाहते हैं आप इनसे, कोई और लक्षण?
आ, जी जी ज़रूर।
हाँ सुनील जी आप हमारे साथ,
दस साल से पेट में दर्द है मेरे।
कैसे पेट में दर्द कैसे होता है वैसे?
एक कब्जी रहती है और पेट में जलन रहती है।
खाना खाने के बाद दर्द होता है कि बाद में दर्द होता है?
हमेशा रहता है।
हमेशा बना रहता है। उसका कोई जांच भी करवाए थे क्या?
सर।
कोई जांच करवाए थे क्या? कोई टेस्ट करवाए हैं क्या?
फोन कट गया। नहीं सर फोन कट गया, उनकी आवाज़ नहीं आ रही है। तो दस साल से इन्हें ऐसी समस्या है सर कि सारा टाइम कहते हैं सर पेट में दर्द रहता है, ये क्या वजह हो सकती है?
हम्म, और पेट में दर्द का कारण कुछ और भी हो सकता है।
जी जी, तो जांच करानी चाहिए पहले इन्हें।
निश्चित रूप से इस तरह का जो क्रॉनिक प्रॉब्लम है
निश्चित जी।
हम्म
उसमें पहले जांच कराएं, डॉक्टर से कंसल्ट करें। लेकिन सामान्य रूप में जैसा बता रहे हैं कि उनकी जो कॉन्स्टिपेशन की कंप्लेंट है, तो कॉन्स्टिपेशन की कंप्लेंट को अगर पहले एक तो हमारा जो एपेटाइज़र लें, भूख को बढ़ाने वाली चीज़ें लें, और दूसरा जो बॉडी को डिटॉक्स करने वाली चीज़ें, जैसे हमने हरड़ा का प्रयोग बताया, हरड़ा सौंठ, काला नमक, इसका रात को प्रयोग कर सकते हैं, या एरंड तेल, कैस्टर ऑयल, दो चम्मच कैस्टर ऑयल को आधा कप गर्म पानी में रात को घोलकर इसका नियमित पाँच सात दिन तक प्रयोग करें।
हम्म हम्म
उसके बाद हरड़े वाला प्रयोग अगर आप करते हैं, साथ में कोई न कोई हींग का प्रयोग अपने शरीर में बढ़ाएं, भोजन में बढ़ाएं, तो उससे
हम्म और वैसे सर कहते भी कि सब्जी भी पहले तेल में आप हींग थोड़ा सा डाल लें तो अच्छी रहती है वो।
जी जी हाँ हाँ सब्जी में हींग का मात्रा बढ़ाएं।
हम्म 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 बिल्कुल। डॉक्टर वर्मा, अब मैं पोषण पर आती हूँ। जैसे कि हम जानते हैं कि रिपोर्ट में भी हमने बताया कि हमारे यहाँ पर जिंक की, मैग्नीशियम, जिंक की और आयरन की कमी अक्सर देखने को मिलती है, चाहे वो बच्चे हों या फिर महिलाएं हों। तो ऐसे में पोषण की जो ये कमी है, ये पोषण को कैसे दूर किया जा सकता है और साथ ही साथ पोषण की समस्या को दूर कैसे करें। और साथ ही साथ हम जानते हैं कि इंडिया इज़ बिकमिंग या it has already become diabetes का हब बन चुका है, मधुमेह की कैपिटल के नाम से हमें जाना जा रहा है, जो कि अच्छी बात नहीं है। तो ये समस्या भी काफ़ी बड़ी होती हो चुकी है। मोटे अनाज की क्या भूमिका हो सकती है इन दोनों ही समस्या में?
बहुत बढ़िया क्वेश्चन है मैडम। एक्चुअली जो हम लोग भागे हैं ना अपने पुराने पद्धति से, मोटे अनाज हमारे पर हमारे थाली में हुआ करते थे, वो हमारे थाली में आज नहीं है। हमारी लाइफ स्टाइल चेंज होती चली जा रही है। हम लोग रेस्टोरेंट की तरफ जा रहे हैं, बाहर की चीज़ों की तरफ हम अट्रैक्ट हो रहे हैं, बाहर के खाना को ज़्यादा हम तवज्जो दे रहे हैं। घर के खाना में उन सारी चीज़ों को हम लेकर के आ नहीं पा रहे हैं जो कि ज़रूरत है। हम लोग अवेयर करना चाहते हैं, लोगों को जान बताना भी चाहते हैं, और हम अपने देश के जो शासन व्यवस्था है उससे के उसके भी हम लोग धन्यवाद देना चाहते हैं, जिसके चलते वो मोटे अनाज को लेकर के आए।
जी जी।
जो ये इंटरनेशनल मिलेट्स ईयर जो मनाया जा रहा है, उन्नीस सौ अठारह में, दो हज़ार अठारह में ये शुरू हुआ, नेशनल मिलेट्स ईयर के रूप में ये हुआ ऐसा, तो ये लेकर के आए, तो ये मोटे अनाज का बहुत अच्छा उपयोग भी है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो इनका अभी सर ने बताया, सहाय सर ने बताया है इसमें कि एंटी डायबिटिक इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, इनके खा इनके खाने से तो इसे ग्लू इसका शुगर लेवल भी कम होगा, इनका जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पर भी बढ़िया इफेक्ट है, तो सी सी वी एस के जो भी प्रॉब्लम है, कार्डियक प्रॉब्लम है, वो भी दूर हो जाते हैं इससे।
एलिमेंट्स होते हैं। हम्म।
फाइबर रिच ये कंपाउंड ये अन्न होते हैं, फाइबर रिच होने के चलते हमारे जो जीआईटी प्रॉब्लम्स हैं, जीआईटी प्रॉब्लम्स को भी दूर करते हैं, प्रोबायोटिक भी होते हैं ये, ये कैल्शियम की प्रचुर मात्रा इसमें होती है, तो पूरी तरह से इसको न्यूट्री सीरियल्स भी कहते हैं।
पाचन तंत्र में। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसका उपयोग हम लोग को बढ़ाना चाहिए। इसके बहुत बहुत सारे रेसिपीज़ को भी इंट्रोड्यूस किया जा रहा है और इसको इस इंट्रोड्यूस इंट्रोडक्शन में ये अवेयरनेस और पैदा करनी चाहिए, जिसके चलते कि लोग अट्रैक्ट हों और अपने आहार में इस तरह की चीज़ों को लेकर के आवें, जिससे कि जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है इससे बचाव हो सके।
जी जी बिल्कुल। तो जैसा कि आपने बताया कि ये जो मोटे अनाज है, श्री अन्न है, मिलेट्स हैं, इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स लो होता है, यानी ये देर से पचते हैं और देर से पचने की वजह से बहुत जल्दी हमारे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा जो बढ़ती है वो
नियंत्रित करते
जी।
नियंत्रित रहती है और इसलिए आपका जो शुगर है वो शूट नहीं करता है।
जी।
तो ये डायबिटिक जो पेशेंट्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा है और अगर आप चाहते हैं कि आप डायबिटीज़ के चक्रव्यूह में ना फंसे तो आप भी ऐसे भोजन का, ऐसे अन्न का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें।
बहुत अच्छा है।
अब डॉक्टर साहब, अब मैं आपसे जानना चाहूँगी, अभी तक आपने हमें बताया कि क्या खाना चाहिए, कैसी लाइफस्टाइल होनी चाहिए, लेकिन अब ये जान लेते हैं कि कब खाना कितना ज़रूरी है, कि आप किस समय, क्या शाम के वक्त हमें फलों का सेवन करना चाहिए। सुबह कहते हैं कि जो आपका जो पहला मील होता है, जो पहला भोजन होता है, बहुत हेल्दी होना चाहिए, बहुत हैवी होना चाहिए, क्योंकि आपको दोपहर तक उसे चलाना है। तो क्या ये जो हम आजकल सुनते हैं ये सही है? क्या, कितना और कब खाना चाहिए?
निश्चित रूप से बहुत प्रायोगिक प्रश्न है और इसका हमें सभी को ध्यान रखना चाहिए। मात्रा सी शात मिताशी शात काल भोजी जितेंद्रिय, ये ऐसा आचार्यों ने कहा है। काल भोजी मीन्स समय के अनुसार भोजन करना चाहिए।
अर्थात हम्म हम्म
अब समय, एक समय का जब भोजन का समय हो तब भोजन करना चाहिए, जब भूख हमें लग रही है तब भोजन करना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, काल भोजी का मीन्स ऋतु के अनुसार भोजन का भी हमें रखना चाहिए कि ऋतु के अनुसार वेरिएशन करना चाहिए। अब मैम ने जैसे कहा कि भाई फ्रूट्स कब खाने चाहिए, कितनी बार भोजन करना चाहिए, ये निश्चित रूप से ऐसा कोई नया, ऐसा कोई सिद्धांत नहीं है कि फ्रूट्स, कुछ लोग कहते हैं सुबह फ्रूट्स नहीं खाने चाहिए, ऐसा कहीं कुछ नहीं है।
हम्म। कुछ लोग कहते हैं शाम को नहीं खाने चाहिए।
फ्रूट्स फ्रूट्स निश्चित रूप से मॉर्निंग में खाए जा सकते हैं।
हम्म हम्म।
जो व्यायामशील व्यक्ति हैं वो फ्रूट्स के जगह ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। जो व्यायाम नहीं करते हैं उनको सामान्य रूप में नाश्ते के रूप में, स्वल्पाहार के रूप में फलों का प्रयोग किया जा सकता है। फलों का प्रयोग एक कॉकटेल बना के न करें, एक फल को एक बार में पर्याप्त मात्रा में प्रातःकाल लें।
तो सर ये फ्रूट सैलेड कहा जाता है, फ्रूट सैलेड खाइए, सैलेड का कल्चर भी काफ़ी, तो ये सही नहीं है।
अन्न का प्रयोग, जी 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 हाँ, अन्न का प्रयोग दिन में दो बार करना चाहिए।
हम्म।
द्विकाल भोजी दिन में ग्यारह बजे जो लोग कर सकते हैं, जो कामकाजी लोग हैं उनके लिए संभव नहीं है तो वो उस हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। लेकिन सामान्य रूप में जो घर में रहने वाले लोग हैं या जो बुजुर्ग लोग हैं वो ग्यारह बजे भोजन करें, सायंकाल छः से सात बजे के बीच भोजन करें। दूसरा, वर्षा ऋतु में कच्चे फलों का प्रयोग न करें, जैसे सलाद है, सलाद का प्रयोग वर्षा ऋतु में नहीं करना चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियों का प्रयोग बारह महीने में बताया जाता है, लेकिन वर्षा ऋतु में बहुत ज़्यादा कंटामिनेशन की पॉसिबिलिटीज़ होती है, इसलिए उनको भी यथासंभव अवॉइड करना चाहिए।
जी जी जी।
रात्रि भोजन वर्जित होना चाहिए। सायं भुक्त्वा भुक्त्वा लघुहितम, सायंकाल ही भोजन कर लें, रात्रि भोजन न करें।
जी जी बिल्कुल। विपिन है एक दर्शक जिन्होंने सागर से मैं कॉल किया है, आइए बात करते हैं। सागर यानी मध्य प्रदेश से हमारे साथ कॉलर हैं। विपिन जी स्वागत है आपका स्वस्थ किसान में, बताएं क्या प्रश्न है।
जी नमस्ते मैम।
नमस्कार विपिन जी।
मैम मेरे दो सवाल हैं। पहला सवाल मैम ये था कि मोटे अनाजों को आसपास के हमारे जो माहौल है या फिर हमारे जो आसपास की जनरेशन, इसमें हम इस चीज़ को हम कैसे समझाएं या कैसे जानें कि ये मोटे अनाज हमारे जीवन की एक महत्वपूर्ण चीज़ है और एक बहुत इम्पोर्टेंट है जिसे हमें अपने जीवन में शामिल करना चाहिए। जैसे कि अन्य चीज़ें रहती हैं, जैसे कि कोई भी फेस्टिवल है या कोई भी त्यौहार है तो मैदा है या फिर दूध है, इन चीज़ों को हम महत्वपूर्ण देते हैं। ऐसे ही मोटे अनाजों को कैसे रखें कि इसके बिना अधूरा है हमारा त्यौहार। और दूसरा सवाल में ये था कि देखा जाता है कि जो नॉर्मल रेस्टोरेंट या होटल वगैरह रहते हैं, इसमें लोग उन्हीं चीज़ों को ज़्यादा पसंद करते हैं।
ठीक है
अगर मोटे अनाजों की चीज़ें भी रहती हैं तो उनकी तरफ कम रुझान हो रहा है, तो इस चीज़ को भी कैसे आगे बढ़ा सकते हैं?
जी, बहुत अच्छे प्रश्न हैं आपके विपिन जी, बहुत जागरूक दर्शक हैं आप और मुझे लगता है कि आपकी बातें सुनकर जो अन्य युवा हैं वो भी प्रेरित ज़रूर होंगे। तो डॉक्टर साहब, पहले तो जैसे कि हमारे विपिन जी दर्शक हैं, ये नियमित कॉलर हमारे, तो ये पहला इनका तो ये था कि मोटे अनाज को और कैसे प्रचारित किया जाए, प्रसार प्रचार प्रसार कैसे किया जाए कि कितना गुणकारी है ये, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बात कैसे पहुंचाई जाए। हम तो ये कार्य कर ही रहे हैं, वही मकसद है इस कार्यक्रम को रखना, और क्या हो सकता है।
जी जी,
तो पहला तो सवाल ये था, फिर दूसरे सवाल पर भी आएंगे।
निश्चित रूप से पहले, सबसे पहले हमें समाज में मोटे अनाज के क्या बेनिफिट्स हैं, हेल्दी रहने के क्या बेनिफिट्स हैं, ये युवा पीढ़ी को भी समझाना होगा।
हम्म, युवा भी प्रेरित हो इसके लिए। हम्म
उसके बाद जो रेसिपीज जो बनानी है, वो भी उनकी इच्छा के अनुकूल स्वादिष्ट बनानी होगी। निश्चित रूप से अगर बचपन से मोटे अनाज का प्रयोग हम परिवार में प्रचलन में लाते हैं तो उसकी आदत और वो देख के उनकी बच्चों की पड़ जाती है आदत, तो वो उसके अभ्यस्त हो जाते हैं और उसमें उनको टेस्ट आने लग जाता है।
टेस्ट डेवलप हो जाना है। हम्म हम्म
अगर हम किसी चीज़ को 20 साल पे इंट्रोड्यूस कराते हैं तो उसका एक्सेप्टेंस बहुत मुश्किल होता है, लेकिन बचपन से अगर हम चीज़ों का प्रयोग करते हैं तो जैसे अब बाजरा है, बाजरे को कई रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं। बाजरे की खिचड़ी, उसमें घी डाल के प्रयोग करें, उसमें गुड़ डाल के प्रयोग करें। इसी तरह से बाजरे की राजस्थान में जो राबड़ी बनाई जाती है वो सबसे बेस्ट एपेटाइजर भी होती है और लिक्विड, हाँ जी, तो बाजरे की राबड़ी बहुत अच्छा एपेटाइजर का काम करती है, सूप का काम करती है, सीरियल सूप वो हो जाता है।
हम्म हम्म। सर कहीं कहीं तो लिक्विड में भी देते हैं। हम्म। हम्म।
तो टेस्ट का आधार हमें रखना चाहिए।
जी जी।
जो रेसिपीज आजकल नई नई रेसिपीज डेवलप हो रही है, जैसे कई तरह के लड्डू और इस तरह के भी बनाए जाते हैं जो पौष्टिकता की दृष्टि से।
और अब तो सर मिलेट्स के पिज्ज़ा बेस है, नूडल्स हैं, पास्ता है,
हाँ,
तो ये
बर्गर है,
सारे
जो जो रेसिपीज हैं
सब
पकवान आ रहे हैं।
इनको बनाना पड़ेगा।
चीज़ें बिल्कुल। हमारे शेफ जो हैं इस दिशा में काफ़ी काम कर
तो निश्चित
और इसमें एक बात जोड़ना चाहूँगा कि जैसे अवेयरनेस के लिए भाई साहब ने बोला था कि अवेयरनेस कैसे पैदा करें अपने समाज में, अपने लोगों के बीच में, तो उसमें यह है कि गोष्ठी, छोटा-छोटा सा गोष्ठी कर सकते हैं।
रहे हैं। जी जी बिल्कुल डॉक्टर वर्मा।
अगर जागरूक लोग हैं एक साथ मिल करके गोष्ठी करके अगर ये अवेयरनेस पैदा करें तो समाज के प्रति उनका बहुत बड़ा योगदान रहेगा।
हम्म हम्म। अच्छा, विपिन जी का एक ये सवाल था और विपिन जी मेरी तरफ से आपको सजेशन ये है कि आप हमारे इस कार्यक्रम को यूट्यूब लिंक अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें, तो उससे भी अवेयरनेस पहुंचेगी कि कैसे मिलेट्स का इस्तेमाल किया जा सकता है।
जी।
और सर यहाँ पर ये इन्होंने भी कहा कि खाने जहाँ पे कोई आयोजन होता है वहाँ पर मिलेट्स को उतना शामिल नहीं किया जाता, तो मुझे लगता है कि ये एक शुरुआत, क्योंकि जैसे आपने बताया कि ऐसी ऐसी चीज़ें रेसिपी होंगी तो जाहिर सी बात है लोग उसके तरफ आकर्षित होंगे।
जी हाँ, इनको हमें प्रमोट करना चाहिए। जी
नंद स्वरूप जी हमारे साथ हैं जिन्होंने बाराबंकी से कॉल किया, उत्तर प्रदेश के बाराबंकी से हैं। जी नंद स्वरूप जी बताइए क्या सवाल है आपका?
हेलो।
जी नमस्कार।
हाँ नमस्कार सर, मेरा नाम नंद स्वरूप मिश्रा है। मैं जानना चाहता हूँ कि बरसात के दिनों में ये मच्छर से जनहित बीमारियाँ होती हैं, जल जनहित रोग की बीमारियाँ होती हैं, वायु जनहित की रोग बीमारियाँ में जो मोटा अनाज होता है तो मोटे अनाज के साथ साथ जैसे हमारे कुछ लोह तत्व होते हैं, कैल्शियम होती है, विटामिन होती है, प्रोटीन होता है, वसा होता है, तो इसको हमको कितनी मात्रा में लेना है। और दूसरी चीज़, खाने और सोने के बीच में अपने को स्वस्थ रखने के लिए खाने और सोने के बीच में हमें कितना अंतर रखना चाहिए।
ठीक है, खाने और सोने के बीच में कितना अंतर होना चाहिए, पहला दूसरा सवाल ये था। और पहला ये कि मेरे ख्याल से इनका कहने का मतलब रेशो कितना होना चाहिए कि अगर हम मात्रा कितनी किस मोटे अनाज के इस्तेमाल करनी चाहिए। डॉक्टर वर्मा।
अपने जो डाइजेस्टिव पावर है, जितना पाचन शक्ति है, पाचन के अकॉर्डिंग उस मात्रा को निर्धारित करना चाहिए।
हम्म
हालांकि हमारे आयुर्वेद में कहा गया है कि पूरी मात्रा में आहार तो लेना नहीं चाहिए, लेकिन लघु अन्न है तो उसके अकॉर्डिंग अपने अग्नि के बल के अनुसार, जो अग्नि माने हमारे डाइजेस्टिव पावर है उसके अकॉर्डिंग लें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, जो सुपाच्य भी रहेगा वो और खाने से पहले, खाने के एक घंटे के बाद ही थोड़ा सोएं, है ना, खाने में थोड़ा सा बीच में वो, वो विराम दें, इसके बाद सोएं।
हम्म हम्म।
और दूसरी बात, मच्छर जनित जो सारी बीमारियां हैं जिस तरह से हो रही हैं उसके लिए तो प्रिवेंटिव एस्पेक्ट्स अलग हैं, जैसे पानी कल, कलेक्ट ना हो, कूलर अपना एसी कूलर जो भी चीज़ें हैं वो थोड़ा सा देखें, पानी का कहीं कलेक्शन ना हो, तीन चार दिन का पानी ना रहे।
इकट्ठा ना होने दें।
आजकल डेंगू चिकनगुनिया ये सब तरह की बीमारियां होने वाली हो रही हैं या हो बढ़ रही हैं, तो इसका विशेष ध्यान रखें, साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखें और अग्निबल के अनुसार, अपने डाइजेस्टिव पावर के अनुसार आहार का अपना सिलेक्शन करें कि वो कितना ले सकते हैं, मात्रा उसी के अकॉर्डिंग निर्धारित करें।
जी, इसमें थोड़ा मैं ऐड करना चाहता हूँ, डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन दी है, लेकिन हमारी अगर रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रबल है, सही है, ठीक है, तो निश्चित रूप से इन जितनी बीमारियां हैं इनका प्रभाव शरीर पे कम हो जाता है।
जी सर, आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं?
और ये जितने भी मिलेट्स हैं हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को, इनमें रिच ऑफ एंटीऑक्सीडेंट है, इसलिए हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ाते हैं। तो निश्चित रूप से इन सब बीमारियों से के प्रिवेंशन में भी मिलेट्स का काफ़ी बड़ा योगदान है।
हम्म हम्म। और सर डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, इस तरह की समस्याओं में मोटे अनाज को रामबाण की तरह देखा जाता है, जिस जिसके
जी
ज़रूर ज़रूर
बारे में हमने चर्चा भी की।
जी।
ज़रूर।
तो बिल्कुल आप समझ सकते हैं कि कितना लाभकारी है इसे अपने भोजन में शामिल करना। फिलहाल एक छोटा सा हम ब्रेक लेंगे, आप कहीं मत जाइएगा। अगर आपके कोई सवाल है तो आप हमें अवश्य कॉल करें। टोल फ्री नंबर हम साथ ही साथ स्क्रीन पर आपके लिए फ्लैश करते रहेंगे। आज हम खास तौर से बात कर रहे हैं इस मौसम में, यानी बरसात के मौसम में मोटे अनाज के लाभ के बारे में। कहीं मत जाइएगा, हाजिर होंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद। किस फसल की क्या है चाल,
किस मंडी का क्या है हाल,
उतरते चढ़ते भाव का असर,
आयात निर्यात का क्या है असर,
कैसा रहेगा आगे बाजार,
बताएंगे मंडियों के जानकार।
देखिए मंडी खबर
सोमवार से शनिवार शाम पांच बजे।
सिर्फ Doordarshan Kisan चैनल पर। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं स्वस्थ किसान। आइए अब बात करते हैं कॉलर से। हमारे साथ नागेंद्र सिंह नेगी जी जुड़ चुके हैं, जिन्होंने हमें हिमाचल प्रदेश से कॉल किया है। नागेंद्र जी, स्वागत है आपका स्वस्थ किसान में। बताइए क्या प्रश्न है?
हेलो हेलो नमस्कार मैडम जी।
जी जी नमस्कार नागेंद्र जी, बताइए सवाल क्या है आपका?
हाँ डॉक्टर साहब नमस्कार। मैं मैं मेरा सवाल ये है मैडम जी कि हमारे पहाड़ में भी मोटे अनाज जो हैं पहाड़ी बीज तो वो भी उनका बीज उनको भी प्रमोट करना चाहिए जो जंगली किस्म के जो बीज होते हैं।
हम्म
और इसके अलावा मैडम जी हमारे यहाँ पर जो जंगली सब्जियां और जो जड़ी बूटियां हैं जैसे लसूड़े, तरड़ियां, सब गुच्छियां, लिंगड़ वगैरह, तो इनके फूड वैल्यू क्या है?
हम्म हम्म हम्म
और इसके अलावा जो जंगली साग हैं हमारे चुलाई, जंग, जलकुंभी वगैरह और मसाले हैं, कुठ तिरमिरे के और भांग के बीज, इसके मसाले, काला जीरा और ये जंगली हल्दी, तो ये इनका इनका इस्तेमाल और इनको भी प्रमोट किया जाना चाहिए आपके माध्यम से, क्योंकि लोकल वोकल के चक्कर में हम मंडी तक ही ये सीमित हैं जी, सब्जी मंडी तक।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
और इसको एक बार जो इन जंगली सब्जियों को मौसमी जो अति स्वादिष्ट और स्वास्थ्य सात्विक और स्वास्थ्यवर्धक जो सब्जियां हैं, तो एक बार अगर खाता है तो बार बार, क्योंकि ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं। और मैं डॉक्टर साहब के माध्यम से भी इसको।
बिल्कुल नागेंद्र जी, देखिए पहला कदम, पहला प्रयास तो आपकी तरफ से हो ही गया कि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी साझा कर दी। बहुत सारे दर्शक जो हमें देख रहे हैं वो आपके माध्यम से जान चुके हैं और हम भी विभिन्न तरह के कार्यक्रम दूरदर्शन किसान पर करते रहते हैं जिसमें इस तरह खास तौर पर पहाड़ों में जो ये तमाम उत्पाद मिलते हैं उन्हें कैसे शहरों तक पहुंचाया जाए या फिर उपभोक्ताओं तक पहुंचाया जाए, उस पर भी हम बात करते हैं। सर, अब जैसे जिन्होंने इन्होंने जिक्र किया जिन चीज़ों का, ये कितने लाभकारी होते हैं?
हाँ, निश्चित रूप से ये सब चीज़ें जो है, हाँ, ये जो हमारी जो है नेचुरल चीज़ें हैं और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए निश्चित रूप से लाभप्रद है।
हल्दी, पहाड़ी हल्दी की बात की इन्होंने।
जैसा कहा भी गया है कि जिस क्षेत्र में के रहने वाले लोग हैं उस क्षेत्र के लोगों के लिए वहीं की जो लोकली कल्टीवेटेड जो चीज़ें हैं वो स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होती है, वो अमृत का कार्य करती है। तो निश्चित रूप से उनको प्रमोट करना चाहिए और उनका प्रयोग करना चाहिए।
जी जी। और हम जानते हैं कि सरकार की तरफ से कई ऐसी योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसमें वन उत्पाद जो है, वनों वनों से जो बनी हुई चीज़ें हैं वो बाज़ार तक पहुँचे।
जी जी
और हमारे पास एक ईमेल आया है, ये ईमेल ले लेते हैं। बलराम सिंह है सोनीपत से, ये कह रहे हैं कि तीन दिन से बुखार, खांसी और शरीर में दर्द बना हुआ है, काफ़ी कमज़ोरी महसूस हो रही है। तो सर हम ये भी देख रहे हैं कि वायरल इन्फेक्शन भी इस मौसम में बहुत कॉमन हो जाता है, इन्फेक्शन की समस्या हम जानते हैं, तो ये क्या कि, कि इस ऐसी कोई समस्या हो सकती है?
जी, निश्चित रूप से इस मौसम में वायरल इन्फेक्शंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और उसका कारण भी आयुर्वेद अग्नि मंद को ही मानता है।
हम्म हम्म।
अग्नि जब हमारी मंद हो जाती है तो हमारे जो वायरस और बैक्टीरिया है वो हमारे शरीर पे ज़्यादा प्रभावी हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमें गर्म पानी का प्रयोग करना है, बहुत हल्के खाने का प्रयोग करना है तीन दिन के लिए, एकदम लाइट खाना लें, अगर थोड़ा सा फास्टिंग कर सके तो फास्टिंग करें। उसके साथ साथ सौंठ का प्रयोग करें। सौंठ जो है फीवर को भी ठीक करती है और हमारे डाइजेशन को दुरुस्त करती है। और एक गोली मैं बता रहा हूँ जिसको निरापद रूप से कुछ कहीं भी किसी भी परिस्थिति में लिया जा सकता है, जैसे सुदर्शन घनवटी, ये हमारी बॉडी को डिटॉक्स करती है, हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती है और फीवर को ठीक करती है। तो दो दो गोली दिन में तीन बार एडल्ट व्यक्ति इसको ले सकते हैं।
और इसका कोई नुकसान भी नहीं है क्योंकि आयुर्वेदिक है। सबसे अच्छी बात यह है आयुर्वेद की कि आप इन दवाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा।
जी जी जी, निश्चित रूप से।
ठीक है सर। और अब डायबिटीज़ के बारे में सर आप कुछ और डिस्कस करना चाह रहे थे।
जी जी, मैं डायबिटीज़ के बारे में बताना चाहता हूँ। जो मिलेट्स का जो प्रयोग है, जैसा डब्ल्यू एच ओ की एक स्टडी है कि 80 परसेंट जो अकाल मृत्यु है उसके तीन कारण, तीन बीमारियां हैं।
हम्म।
सीवीडी, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज, हृदय रोग संबंधित बीमारियां, दूसरा कैंसर और तीसरा जो है डायबिटीज। अगर इन तीनों चीज़ों को हम कवर कर लेते हैं तो 80% जो है हमारी अकाल जो मृत्यु लोगों को देखने को मिलती है उसको कम किया जा सकता है। मिलेट्स में ये तीनों ही डिजीज़ को प्रिवेंट करने की बहुत अच्छी संभावना है, क्योंकि मिलेट्स में काफ़ी कुछ डिस्कस हो चुका है। इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें रेसिस्टेंट, इसमें जो, जो रेसिस्टेंट फाइबर होता है या रेसिस्टेंट स्टार्च कह सकते हैं।
हम्म
रेसिस्टेंट स्टार्च एक तरह से फाइबर का ही एक रूप है। ये स्मॉल इंटेस्टाइन में इसका पाचन न होकर डायरेक्ट हमारे लार्ज इंटेस्टाइन बड़ी आंत में चला जाता है। बड़ी आंत में जो हमारे गट माइक्रोबायोटा होता है, वहाँ जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, हमारे फ्रेंडली बैक्टीरिया होते हैं, वो उससे फर्मेंटेशन की क्रिया करते हैं। उस फर्मेंटेशन के फलस्वरूप short chain fatty acids produce होते हैं और शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स हैं वो हमारे लिए बहुत लाभप्रद होते हैं, क्योंकि इनका ग्लूकोज सेंसिटिविटी को बढ़ा देते हैं, ये हमारे इंसुलिन के सेंसिटिविटी को बढ़ा देते हैं। साथ ही साथ ग्लाइसेमिक रेसिस्टेंस है या ग्लाइसेमिक टॉलरेंस है उसको बढ़ा देते हैं।
हम्म
तो वो उसी आधार पर हमारी जो है डायबिटीज़ को ये कवर क्योर भी करते हैं और डायबिटीज़ हो, नहीं होने में भी हमारा काफ़ी अच्छा रोल करते हैं।
कवर करते हैं। जी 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 ठीक है। जी जी शिव
साथ ही साथ ये कोलेस्ट्रॉल को भी मैनेज करते हैं, ट्राइग्लिसराइड्स को मैनेज करते हैं मिलेट्स, और हमारे गुड कोलेस्ट्रॉल के फॉर्मेशन में हमारी मदद करते हैं।
हम्म जी जी एक कॉलर है सर, शिव कुमार दुबे जी हैं, आइए उनसे बात कर लेते हैं। जी शिव कुमार जी, स्वागत है आपका स्वस्थ किसान में। बताइए क्या प्रश्न है, क्या जानना चाहते हैं?
हाँ मैडम नमस्कार, शिव कुमार दुबे सीहोर मध्य प्रदेश से बोल रहा हूँ।
जी बताइए सर, सवाल बताएं।
जी। मेरा सवाल ये है कि मेरे को
पहले टीवी म्यूट कर लें, ऐसे हम आपको ठीक से सुन नहीं पाएंगे।
जी। मेरा प्रश्न ये है मैडम कि मेरी उम्र है सत्तर वर्ष और मुझे बाईस तेईस साल से डायबिटीज है और मेरा पेट फूलता है, मुझे कब्ज की समस्या रहती है, तो मैं ये जानना चाहता हूँ मिलेट्स मिलेट्स को मिक्स करके खा सकते हैं क्या डायबिटीज के मरीज?
ठीक है। हम्म
काफ़ी कुछ तो हम लोग इस पे
अभी
और डॉक्टर साहब
मिलेट्स
डिस्कस ही
भी।
पे डिस्कस कर चुके हैं।
कर चुके, लेकिन एक बार मुझे लगता है ये अभी भी हमारे साथ जुड़े हैं, फिर से हम दोहरा देते हैं।
जी जी, तो आपको जितने जितने भी मिलेट्स हमने, बाजरा है, रागी है, इसके साथ साथ जो ज्वार है, इसका प्रयोग जैसे भी आपके क्षेत्रीय विविधताएं मान्यताएं क्षेत्र के अनुसार उनको किस तरह से बनाया जाता है उसका प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएं। साथ में जो जो भी जो है हमारे सामान्य प्रचलन में है, मोटे अनाज में नहीं माना जाता, लेकिन जो को भी आयुर्वेद में बेस्ट एंटी डायबिटिक कहा गया है, तो जो का आप प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको एक बहुत घरेलू नुस्खा बताना चाहता हूँ, निशा आमल की रसायन। कि निशा मीन्स हल्दी, आमल की मीन्स आंवला, तो हल्दी आंवला इसका हल्दी आधा चम्मच या एक चम्मच ले लें, आंवले का रस एक चम्मच ले लें और उसको आधा कप गर्म पानी में घोल कर सुबह सुबह खाली पेट आप लिया करें, तो ये आपके डायबिटीज़ को क्योर कर सकता है या डायबिटीज़ में हेल्पफुल हो सकता है। दूसरा आपके लिए एक प्रयोग है, भोजन के साथ, लंच के साथ आप छाछ का प्रयोग करें। छाछ में काला नमक, काल भुना हुआ जीरा और उसके साथ साथ एक चम्मच दाना मेथी का प्रयोग आप नियमित रूप से करें तो आपके लिए इस समस्या से में काफ़ी आप लाभप्रद रहेगी।
जी जी बिल्कुल। तो देखिए बहुत सारे सवाल हमारे पास आ रहे हैं लगातार। और सर इनकी उम्र सत्तर साल है, बता रहे हैं बाईस तेईस साल से इन्हें डायबिटीज़ है और पाचन की भी समस्या रहती है, जिसके बारे में हमने कई सारे पॉइंट्स तो डिस्कस भी किए।
जी।
अब सर मैं आपसे जानना चाहूँगी सर, जैसे हम मोटापे की बात करते हैं और हम ये सभी जानते हैं कि मोटापा हमारे स्वस्थ जीवन का दुश्मन है और मोटापा कई तरह की बीमारियां साथ लेकर आता है, चाहे वो डायबिटीज़ है, आपके हृदय से संबंधित समस्या है और भी कई तरह की समस्याएं साथ ही साथ अपने लेकर आता है। और हम देख रहे हैं कि गांव में भी अभी मोटापा जो है वो धीरे धीरे अपना पैर पसारा। पहले हम सोचते थे कि शहरों में ही ऐसा होता है, लेकिन गाँव के लोगों में मोटापे की समस्या आ रही है। गांव जहां से अनाज शहरों में पहुंचता है, जहां पर हमारे किसानों को हम प्रोत्साहित कर रहे हैं मोटा अनाज उगाएं, उन्हें क्या आप संदेश देना चाहेंगे सर?
आज के परिप्रेक्ष्य में हम ये बता दें कि अब गांव गांव नहीं रह गया, गांव शहरों से जुड़ गया है। और जो भी कल्चर शहरों में अडॉप्ट किए जाते हैं उतना ही कल्चर उसी तरह के लाइफ स्टाइल अब गांव में भी चले गए हैं। तो ये कोई ऐसा आश्चर्य की बात नहीं है कि मोटापा गांव में चला गया। गांव वाले अब शहर की तरह से ही लाइफ स्टाइल जीने लगे हैं, तो उनको भी उसी तरह का थोड़ा सा जो भी मोटापा, ओबेसिटी तो रियली बहुत हेल्थ के लिए बहुत ही प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक है। उसी अगर ओबेसिटी है तो उसमें डायबिटीज़ भी है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में सीवीएस प्रॉब्लम भी है, उसी तरह से किडनी प्रॉब्लम भी हो जा रही है, बहुत सारी चीज़ें हो जा रही है, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम भी हो जाती हैं। तो उसको रोकने के लिए बस यही है कि हम नियमित अपने आहार को भी ध्यान में रखते हुए काल भोजन, जैसे सर ने बताया कि काल भोजन का उपयोग करें, साथ ही साथ मोटा अनाज को अपने उसमें लाइफस्टाइल में ले आएँ, अपने आहार के अपने थाली में लेकर के आएँ। साथ ही जो भी आहार बाहर की चीज़ों को हम अवॉइड करें मोटापा को ब्रेक करने के लिए, और मैक्सिमम मोस्टली हम व्यायाम और आसन आदि सभी चीज़ों का प्रयोग करें जिससे कि हम मोटापा को हम रोक सकें, ब्रेक कर सकें।
जी जी बिल्कुल। आप क्योंकि सर कार्यक्रम को हमें समेटने का समय होने वाला है, तो मैं जल्दी जल्दी कुछ और पॉइंट्स हैं वो डिस्कस कर लेती हूँ। एक तो ये कि इस मौसम में हल्दी का हमने कई बार जिक्र किया और रिपोर्ट में भी हमने बात की, हमारे दर्शकों ने भी इसका कहीं ना कहीं जिक्र किया। तो सर हल्दी हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है?
हल्दी बेस्ट एंटी एलर्जिक भी है और बे, हल्दी बेस्ट एंटी डायबिटिक भी है।
हम्म हम्म। हल्दी वाला दूध भी कहते हैं सर, पीना चाहिए।
हल्दी वाला दूध, हल्दी, सौंठ, अदरक, काली मिर्च, इसकी चाय बना के अगर लेते हैं तो वायरल डिजीज़ में बहुत फ़ायदेमंद रहता है। ये बरसा वर्षा में अगर भीगने के बाद कोई व्यक्ति को ऐसा फील होता है, फटीग फील होता है, तो उसमें भी ये प्रयोग कर सकते हैं। और जुकाम, खांसी, बुखार होने के पे भी ये निश्चित रूप से एंटी एलर्जिक और एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टी इनकी है, तो उनको प्रयोग कर सकते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। जी डॉक्टर वर्मा, गुड़ कितना महत्वपूर्ण है? हम मीठे के लिए मना करते हैं, चीनी के लिए, लेकिन कहते हैं कि आप सब्स्टिट्यूट कर दें इसे चीनी को।
गुड़ मीठे द्रव्यों में सबसे श्रेष्ठ माना गया है।
हम्म, हम्म।
गुड़ का चाय पिए सबसे अच्छी बात है। गुड़ में आयरन भी होता है, बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो कि हमको चीनी में अन्य चीज़ों में नहीं मिलती। तो बहुत ज़रूरी है कि गुड़ का हम उपयोग अपने लाइफ स्टाइल में लें तो सबसे बढ़िया रहेगा। डायबिटीज़ के लिए भी सबसे अच्छी बात रहेगी।
हम्म, हम्म।
जी।
जी, अब सर मैं अगला जो सवाल पूछने वाली हूँ वो अजवाइन से जुड़ा हुआ है।
जी।
अजवाइन का इस्तेमाल हम किस किस तरीके से करें? हम अक्सर देखते हैं कि जब गैस की समस्या होती है, पेट दर्द होता है, तो घर में कहा जाता है कि एक थोड़ा सा एक चम्मच अजवाइन लेकर फाँक जाएं। इसके अलावा और कैसे कैसे हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं इस मौसम में ख़ासतौर से?
देखिए ऐसा है, ये बरसात की बात चल रही है, वर्षा ऋतु की बात चल रही है, तो आयुर्वेद के अनुसार वर्षा ऋतु में वात का प्रकोप होता है, तो वायु संबंधित बीमारियां तो वर्षा ऋतु में होनी ही है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो निश्चित रूप से सबसे पहला तो है कि अजवाइन का हमें मसाले के रूप में सब्जियों में प्रयोग बारिश में बढ़ा देना चाहिए, नंबर वन।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
नंबर टू, अजवाइन को गर्म पानी में उबाल कर एक कप गर्म पानी लें, एक कप पानी लें, उसमें आधा चम्मच अजवाइन डाल के उसको उबालें, आधा कप रह जाए तब उसको बिना छाने उसका प्रयोग किया जा सकता है, उसमें काला नमक मिलाया जा सकता है। इसके साथ अजवाइन की फंकी भी गर्म पानी के साथ ली जा सकती है। तो इसका विविध प्रयोग है जिनको किसी भी रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन बारिश में प्रयोग करना चाहिए।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। और शहद के बारे में बताते चले, कुछ बातें तो आपने बताई कि शहद का इस्तेमाल बहुत अच्छा होता है सुबह सुबह ल्यूक वार्म वाटर के साथ इसे लिया जा सकता है।
जी जी। बारिश में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम हमारा जो बॉडी में मॉइस्चर बढ़ जाता है, शरीर में जल तत्व बढ़ जाता है, उसको शहद का स्वभाव होता है जल तत्व क्लेद को कम करना, तो इसीलिए वर्षा ऋतु में सबसे ड्रग ऑफ चॉइस अगर है तो सुबह सुबह शहद का सेवन है, वो करना चाहिए पानी में मिलाकर।
मॉइस्चर बढ़ जाता है, बिल्कुल। जी बिल्कुल। तो हमारी रसोई में ही ये सब चीज़ें उपलब्ध होती हैं और हमारे घर जो हमारी भारतीय रसोई है किसी ख़जाने से कम नहीं है। तमाम बीमारियों की दवाएं यहाँ पर छिपी हैं, बस उन्हें पहचानना है, जानना है। और आयुर्वेद की पद्धतियों में इनका खूब इस्तेमाल होता है, चाहे वो हल्दी है, शहद है, अजवाइन है, अदरक है, सोंठ के बारे में आपने कई बार कहा, काली मिर्च है, तो इन सब का इस्तेमाल आप ज़रूर करें।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, डॉक्टर वर्मा आपका भी, डॉक्टर साहब आपका भी, आप स्टूडियो में आए और हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी और हमें पूरी उम्मीद है कि आज जो चर्चा हुई है उससे हमारे दर्शक ज़रूर लाभान्वित होंगे। और यहाँ पर दर्शकों को ये भी बता दें कि बहुत सारे आपके ईमेल्स भी हम तक पहुँचते हैं। पिछले सप्ताह यहाँ पर कुछ हमारे पास ईमेल आए, उसके बारे में आपको जानकारी दे दें। कोलकाता से कविता सिन्हा ने लिखा है कि उन्हें अक्सर खाना खाने के बाद पेट में जलन होने लगती है।
और ये समस्या इनकी तरफ से हमें बताई गई है। भोपाल से नीरज सिंह का भी मेल आया है। इन्होंने कहा है कि इनकी माँ लंबे अरसे से माइग्रेन की मरीज़ हैं, क्या इसे जड़ से ख़त्म किया जा सकता है? कानपुर से सरला वर्मा ने भी हमें एक चिट्ठी भेजी है। एक सवाल लिखा इन्होंने, इनकी समस्या है, इनकी माँ को समस्या है कि कोई भी दवा लेते हैं तो शरीर में छाले पड़ जाते हैं और इससे और भी ज़्यादा समस्या बड़ी हो जाती है, तो इसका क्या उपाय करें? दोस्तों, हम बहुत जल्द विशेषज्ञों के सामने आपकी इन सभी समस्याओं को लेकर हाजिर होंगे और इसकी सूचना आपको कार्यक्रम से दो दिन पहले टेलीविज़न के माध्यम से दे दी जाएगी ताकि आप हमारा कार्यक्रम मिस ना करें। और अगर आपके कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो उसका हम हमेशा स्वागत करते हैं। आप हमें मेल कर सकते हैं, अपनी समस्याओं को बता सकते हैं। इसके लिए हमारा ईमेल आईडी नोट कर लें। हमारा ईमेल आईडी आप टेलीविज़न स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, स्वस्थ किसान live at the rate Gmail dot com, ये हमारा ईमेल आईडी है। तो आज के लिए बस इतना ही, और जो बातें हमने आपको बताई हैं, आयुर्वेद की जो पद्धतियां हैं उसे ज़रूर अपनाएं, इस मौसम को स्वस्थ तरीके से बिताएं, इसका मज़ा लें, बीमार ना पड़े, स्वस्थ रहें, यही हमारी कामना है। फिलहाल यहाँ आपसे हम विदा लेते हैं। आप मंगल रहें, स्वस्थ रहें और हाँ, दूरदर्शन किसान देखते रहें। नमस्कार।